दोस्तों, वंदे मातरम। इस समय सोशल मीडिया पर kangana ranaut किसी सही कारणों से चर्चा में बिल्कुल भी नहीं है। मतलब जो कारण उनके आगे पीछे चल रहे हैं वो कारण कुछ ऐसे हैं जो कि उनके चाहने वालों को तो शायद उनसे फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जो लोग उनको पसंद नहीं करते हैं उनके लिए वो ट्रेंड्स काफ़ी मतलब सुविधाजनक से दिखाई पड़ रहे हैं। दरअसल kangana ranaut ने नविका कुमार टाइम्स नाउ को दिए एक इंटरव्यू में ये कहा था कि भाई देश को 2014 में जो आज़ादी मिली वो सच्ची आज़ादी है, उन्नीस सौ सैंतालीस में तो भीख मिली थी। और ये भीख वाली आज़ादी की जो बात इन्होंने कही है, बस यही बात कई लोगों के गले की हड्डी बन गई है और लोग इस बात को हजम कर नहीं पा रहे हैं। kangana ranaut ने इतनी बड़ी बात आखिर कैसे बोल दी। और इसी बात को लेकर उनकी गिरफ्तारी की मांग भी चल रही है, कई जगह पर उनकी एफआईआर भी दर्ज कराने की बात की जा रही है। कांग्रेस पार्टी हो, आम आदमी पार्टी हो, कई सारी पार्टीज, कई सारे राजनेता उनके पीछे पड़ गए हैं। Shiv Sena के सामना में भी उनके खिलाफ लिखा जा चुका है कि भैया अठन्नी चवन्नी की भांग लेकर आ गई हैं। इस तरह की कई सारी बातें हैं जो कि इस समय kangana ranaut के खिलाफ चल रही हैं। वहीं कुमार विश्वास ने भी इसको लेकर टिप्पणी कर दी है कि भाई इनकी तो बातें ही जो सत्ताधारियों के लिए चलती हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं चलती। ऐसे में kangana ranaut की मुश्किलें जब बढ़ रही हैं तो kangana ranaut ने पद्मश्री को वापस करने की बात कह दी है। kangana ranaut ने अपनी आज़ादी वाले बयान के लिए नारेबाजी के बाद अपना बचाव किया है। एक्ट्रेस ने कहा कि अगर कोई उन्हें उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई घटना के बारे में बता सकता है तो वो अपना पद्मश्री लौटाने के लिए तैयार है। दरअसल कंगना ने अपने विवादित बयान में कहा था कि भारत को 2014 में आज़ादी मिली थी जब नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार सत्ता में आई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश की आज़ादी को भीख या भिक्षा के रूप में बताया गया था। एक्ट्रेस ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरीज पर एक किताब के कुछ अंश शेयर करते हुए लिखा कि ये उसी इंटरव्यू में सब कुछ बहुत स्पष्ट रूप से बताया गया है। अठारह सौ सत्तावन में स्वतंत्रता के लिए पहली सामूहिक लड़ाई सुभाष चंद्र बोस, रानी लक्ष्मीबाई और वीर सावरकर जी जैसे महान लोगों के बलिदान के साथ शुरू हुई थी। अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई मुझे पता है, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन सा युद्ध हुआ था मुझे पता नहीं। अगर कोई मुझे बता सके तो मैं अपना पद्मश्री वापस कर दूंगी और माफ़ी भी मांगूंगी, कृपया इसमें आप मेरी मदद करें। उन्होंने आगे लिखा कि मैंने शहीद वीरांगना लक्ष्मीबाई की फीचर फिल्म में काम किया है। आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन पर बड़े पैमाने पर research किया था। राष्ट्रवाद के लिए राइट विंग का भी उदय हुआ, लेकिन अचानक खत्म क्यों हो गया? और गांधी ने भगत सिंह को आखिर क्यों मरने दिया? नेता बोस को क्यों मारा गया और गांधी जी का सपोर्ट उन्हें कभी क्यों नहीं मिला? एक गोरे मतलब ब्रिटिश ने पार्टीशन की लाइन आखिर क्यों खींची? इंडिपेंडेंस का जश्न मनाने के बजाय भारतीयों ने एक दूसरे को क्यों मारा? कुछ जवाब जो मैं मांग रही हूं, कृपया जवाब खोजने में मेरी मदद करें। kangana ranaut ने आगे लिखा कि मैं परिणाम भुगतने के लिए तैयार हूं। जहां तक 2014 में आज़ादी का संबंध है तो मैंने विशेष रूप से कहा था कि भौतिक आज़ादी हमारे पास हो सकती है, लेकिन भारत की चेतना और विवेक 2014 में मुक्त हो गया था पहली बार। अंग्रेजी ना बोलने या छोटे शहरों से आने या भारत में बने उत्पादों का उपयोग करने के लिए लोग हमें शर्मिंदा नहीं कर सकते। एक ही इंटरव्यू में सब कुछ स्पष्ट है, लेकिन जो चोर हैं उनकी तो जलेगी, कोई इसको बुझा नहीं सकता। वहीं आम आदमी पार्टी ने mumbai पुलिस को एक एप्लीकेशन जमा करके उनके खिलाफ देशद्रोह और भड़काऊ भाषण देने के लिए मामला दर्ज करने की मांग करी है। भाजपा सांसद वरुण गांधी सहित कई राजनेताओं ने उनके बयान पर नाराजगी के साथ अपना रिएक्शन दिया है।
देश भर में उनके बयान की इस समय आलोचना के साथ प्रदर्शन भी हो रहे हैं और kangana ranaut के लिए इस समय मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन हाँ, हमेशा की तरह kangana ranaut अपने बयान के ऊपर टिकी हुई हैं और जो सवाल उन्होंने पूछे हैं कि अठारह सत्तावन में तो लड़ाई हुई थी लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन सी लड़ाई हुई थी, ये सवाल वाकई में वाजिब है। साथ ही साथ गांधी जी और भगत सिंह वाली जो बात उन्होंने कही, सुभाष चंद्र बोस वाली बात जो उन्होंने कही, ये सभी बातें अपनी जगह पर सही दिखाई पड़ती हैं। और उन्होंने कहा है कि भाई इसके अगर कोई मुझे जवाब दे देता है तो फिर मैं अपना अवार्ड जो है वापस कर दूंगी। तो अगर आप में से कोई सक्षम हो इन बातों का जवाब देने में तो कृपया कंगना को जवाब दें, वरना जो कंगना ने कहा है उसको सही माने। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।